सब्सक्राइब करें स्टडी विद Professional Classes को और प्रेस करें bell icon for new updated videos के लिए।
नेक्स्ट है पोर्टर डिमांड मॉडल और कॉम्पिटिटिव एडवांटेज थ्योरी। तो ये थ्योरी बेसिकली क्या कहती है, एक तो ये डायमंड मॉडल बताती है कि, कि एक कं-, एक कंट्री जो एक प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर कर रही है, ठीक है, और भी बहुत सारी कॉम्पिटिटर उसकी कंट्री, अ, जो कॉम्पिटिशन जो है कंपनीज है, लेकिन एक ही कंपनी आगे बीट कर रही है, ऐसा क्यों है? तो वो कन-, जो कंपनी है वो ऐसी कौन सी टेक्नोलॉजी यूज कर रही है कि वो सबसे आगे है, बाकी कम-, जो बाकी कंपनी है वो आगे नहीं है। अब सपोज यहाँ पर जो है एक, दो, तीन, चार और पाँच, मैंने यहाँ पर जो है पाँच कंपनियां ले ली। अब यहाँ पर जो एक कंपनी है, दो, तीन, चार, पाँच कंपनी है, अब जो पहली कंपनी है वो इन सब कंपनी को बीट करके आगे बढ़ रही है, ग्रोथ कर रही है। तो ऐसा क्यों है कि वो एक कं-, जो है वो एक कंपनी ज़्यादा ग्रोथ कर रही है, बाकी कंपनी ग्रोथ नहीं कर पा रही, जबकि रिसोर्स सेम मिल रहे हैं सबको। तो ऐसी कौन सी टेक्नोलॉजी है या कौन सी एडवांस स्किल्स है जो इनको नहीं मिल पा रही? तो ये बताती है कॉम-, ये बताती है हमारा पो-, पोर्टर डायमंड मॉडल कि कौन-कौन सी स्किल्स है जो एक कंपनी को अपनानी चाहिए और वो भी ग्रोथ कर सके बाकी कंपनीज की तरह, ठीक है। तो जो ये दी है माइकल पोर्टर ने दी है इन 1985 में पोर्टर डायमंड मॉडल। तो ये डायमंड मॉडल के मॉडल जो बताता है हमें कि किस तरीके की स्ट्रेटजी यूज करनी चाहिए कि हम जो है ग्लोबल लेवल पे अपने प्रोडक्ट को पहुंचा सके इजीली, और क्या क्या अगर जो हमारी स्ट्रेटजीज है उसके बाद कस्टमर है जो वो हमारे प्रोडक्ट की डिमांड करे उनके अकॉर्डिंग हमारा प्रोडक्ट हो। रिलेटेड एंड सपोर्टिंग फैक्टर, जो भी सपोर्टिंग फैक्टर है एंड फैक्टर कंडीशन, जो भी कंडीशंस है वो कंडीशन के थ्रू हमारा प्रोडक्ट जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट हो और उसकी जो है गुडविल इंक्रीज हो। By creating advance factor like technology, अब टेक्नोलॉजी हो सकता है इन बाकी कं-, जो बाकी कंपनीज है उनकी अच्छी ना हो। स्ट्रॉन्ग नॉलेज बेस, अब जो एम्प्लॉय है उनकी नॉलेज ज़्यादा अच्छी ना हो। ये जो फर्स्ट कंपनी थी इसकी नॉलेज जो है बहुत ज़्यादा अच्छी हो, इनके एम्प्लॉयज़ की, इनका मैनेजमेंट अच्छा हो, ठीक है। और कंट्री कैन बिकम कॉम्पिटिटिव, अब ये जो कंपनी है ये जाकर इजीली अनदर कंट्री में जाके एक्सपोर्ट कर सकती है, ठीक है, और इजीली सर्वाइव कर सकती है। तो ये क्या कर सकती है, ये ज़्यादा कॉम्पिटिटिव है रेदर देन दिस। ये कंपटीशन को झेल नहीं पा रहे क्योंकि इनमें टेक्नोलॉजी की कमी है, नॉलेज की कमी है, स्किल्स की कमी है। तो ये कैसे इनको ग्रो करना है ये हमारी पोर्टर डायमंड मॉडल बताती है कि आपको ये ये स्ट्रेटेजी फॉलो करनी चाहिए और किस तरीके से जो कस्टमर है उसकी डिमांड को देखना चाहिए।
तो हम इस डायमंड मॉडल को एक बार इस चार्ट के थ्रू समझते हैं। तो देखो यहाँ पर जो है मैंने चार फैक्टर, ये जो चार पॉइंट लिखे हैं, पांचवा है गवर्नमेंट और छठा है चांसेस, क्या किस किस को चांसेस मिल रहे हैं। तो पहले देखते हैं फर्स्ट पॉइंट फैक्टर कंडीशन। अब कैसी फैक्टर कंडीशन में हमारे यहाँ पर जो दो पॉइंट है, बेसिक और एडवांस। अब बेसिक जो, जो है वो सबके पास होती है, सारी जो है कंट्रियाँ, जो सारी कंपनीज है उन सबके पास है। जैसे मैंने अभी एग्जाम्पल में लिखा था वन टू थ्री फोर फाइव, ये पांच जो कंट्रीज हैं या पांच कंपनी ले लेते हैं एग्जाम्पल के लिए। तो फर्स्ट जो कंपनी थी वो क्या कर रही थी, ज़्यादा ग्रोथ कर रही थी और बाकी कंपनी जो है वो ग्रोथ नहीं कर पा रही थी। तो उसका एक कारण ये था, बेसिक रिसोर्स तो सबके पास है, नेचुरल रिसोर्सेज जो है वो सबके पास है, ठीक है। लेकिन जो ये है इसके पास कुछ एडवांस भी जो है, है, जैसे कि यहाँ की जो एम्प्लॉय हैं वो बहुत ही अच्छे और स्किल और एबिलिटी उनके अंदर बहुत एडवांस लेवल की नॉलेज है, जिससे वो जो है इजीली कॉम्पिटिटर को फेस कर पा रही है। तो फैक्टर में हमारे पास बेसिक रिसोर्स प्लस एडवांस भी होने चाहिए, जिसमें हमारे पास एम्प्लॉय की स्किल्स, एबिलिटी, नॉलेज ये सब भी होनी चाहिए। तो हमारी जो कर, जो है कंपनी वो सर्वाइव कर सकती है कंपटीशन में। Next is related and supporting industries, जो इससे रिलेट कर रही हैं उन सारी जो अब जो, जो कस्टमर है, ठीक है, उसकी जो जो डिमांड्स है उन डिमांड को फुलफिल कर सके, ठीक है। और जो भी उसको, जो भी इंडस्ट्री में जो भी रिक्वायर्ड चीज़ें हैं वो सारी इजीली उसको मिल सके। फर्म्स की जो नीड्स हैं उनको फुलफिल कर सके, एम्प्लॉय की टेक्नोलॉजी अच्छी हो, कंपनी इजीली वहाँ पर सर्वाइव कर सके। डिमांड कंडीशन, जो कस्टमर की डिमांड कंडीशन है वो कैसी हो, डिमांड कस्टमर उनको, कस्टमर को उनका प्रोडक्ट पसंद आ रहा हो, उसकी गुडविल अच्छी हो, ठीक है। Firm strategy and structure and rivals, तो वो इजीली सर्वाइव कर सकेगी राइवल्स कंट्रीज में या राइवल्स फर्म्स में, क्योंकि उसकी टेक्नोलॉजी अच्छी है, वहाँ की जो मैनेजमेंट है वो बहुत सपोर्टिंग है, डिमांड प्रोडक्ट की हो रही है, ठीक है। और गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट की पॉलिसीज जो जो हैं वो उस, वो उसके अकॉर्डिंग वो प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, ठीक है, उनको क्या क्या चांसेस मिल रहे हैं। तो इस, ये पूरा मॉडल हमें बताता है कि एक जो है एक कंट्री या एक कंपनी कैसे ग्रोथ करती है या कैसे एक प्रोडक्ट को ग्लोबल लेवल पर सेल करती है। सो ये थी हमारी पोर्टर डायमंड मॉडल कंप्लीट।